नमस्कार फ्रेंड्स, हाजिर हूँ आज मैं एक नए टॉपिक के साथ। आज हम समझेंगे कि देवगुरु बृहस्पति जो अपनी राशि परिवर्तन करके मेष राशि में जाएँगे 22 अप्रैल को, लेकिन उससे पहले 22 अप्रैल से पहले मार्च और अप्रैल के बीच में जो देवगुरु बृहस्पति की स्थिति अपनी ही राशि में, मीन राशि में होने वाली है, इसकी वजह से जो है वो कुछ खास लगन है, छह लगन है जिनको लाभ की स्थितियाँ बनेगी और जाते जाते देवगुरु बृहस्पति जो है वो उनको लाभ दे करके जाएँगे। जो उनका पेंडिंग है, जो उनका ड्यू है, वो देवगुरु बृहस्पति यहाँ दे करके जाएँगे, जो उनको काफ़ी समय से कुछ लगन वालों को बृहस्पति महाराज ने नहीं दिया था। और बृहस्पति महाराज को आप जानते हैं, देवगुरु बृहस्पति जो है वो जितना भी शुभ कार्य हो सकता है जीवन में, जो मनुष्य जीवन में हम जो भी शुभ चाहते हैं, उन सभी का निर्धारण जो है वो देवगुरु बृहस्पति के हाथ में है। पुत्र संतान की प्राप्ति हो, धन की प्राप्ति हो, मान सम्मान की बात करते हैं हम, और एडवाइजरी कैपेसिटी आपको उच्च पद प्रतिष्ठा, मान सम्मान जो दिलाता है वो देवगुरु बृहस्पति दिलाता है। मन में सात्विकता के भाव जब कोई ग्रह उत्पन्न करता है वो तो देवगुरु बृहस्पति करता है। दूसरों का भला करना, उपकार करना, मनुष्य जाति का कल्याण करना, प्रकृति की रक्षा करना, प्रकृति रक्षति रक्षिता, जो प्रकृति की रक्षा करता है प्रकृति स्वयं उसकी रक्षा करती है। तो इस तरह के भाव जो है वो बुध, जो देवगुरु बृहस्पति से जो डोमिनेटेड लोग होते हैं उनके मन में होता है। तो प्रकृति की संरक्षणा होगी और पशु पक्षियों का संरक्षा करना, ये देवगुरु बृहस्पति के साथ है। और समाज में जितने भी पुण्य के कार्य होते हैं, भलाई के कार्य होते हैं, वो देवगुरु बृहस्पति के द्वारा होते हैं। तो इतना शुभ और सात्विक ग्रह है जो देवगुरु बृहस्पति है, जिसकी भी जन्म कुंडली में अच्छी स्थिति में होता है वो उसको बहुत धनवान योग बनाता है। खासतौर पर वृश्चिक लगन वालों के लिए इसकी स्थिति बहुत उत्तम होती है। और उसके अलावा जो इसकी स्थिति है वो है कुंभ लगन वालों के लिए, क्योंकि दोनों धन स्थान का स्वामी बनता है इन दोनों लग्नों के लिए। तो इसकी स्थिति जिन जिन की जन्म कुंडली में अच्छी होगी उसको जीवन में बहुत कम एफर्ट के द्वारा या कम प्रयास के द्वारा बहुत शुभ परिणाम प्राप्त होते हैं। तो देवगुरु का ये महत्व होता है जन्म कुंडली में। और उसके अलावा चंद्रमा के साथ जब इसका केंद्र में संबंध होता है तो वहाँ पर जो है ये गज केसरी योग भी बनाता है। तो बहुत शुभ परिणाम होते हैं देवगुरु बृहस्पति के, चाहे वो पढ़ाई की बात करें, चाहे विवाह की बात करें, क्योंकि स्त्रियों की कुंडली में जो पति का निर्धारण करता है वो देवगुरु बृहस्पति ही करते हैं। तो उनका मांगल्य सुख जो होता है वो देवगुरु बृहस्पति से ही प्राप्त होता है। अच्छी एजुकेशन लेनी है, खासतौर लॉ का एजुकेशन है, वो भी देवगुरु बृहस्पति के द्वारा ही दिया जाता है।
तो इतना कुछ शुभ परिणाम देते हैं देवगुरु बृहस्पति। अब इनका जो अवस्था है इस समय इस समय इस वीडियो को इसलिए चुना गया है कि जो बृहस्पति की इस समय, जो राशि में इस समय गोचर कर रहे हैं, लगभग 18-19 डिग्री में है तो पूर्ण रूप से परिपक्व हो गए हैं। और आप जानते हैं देवगुरु बृहस्पति जो है वो अपने परिणाम जो होते हैं वो अपनी लास्ट की डिग्रीज में देते हैं। 20 डिग्री से आगे जैसी 30 डिग्रीज में जाता है या अपनी दशा के अंत जो लास्ट वाला भाग होता है तो उसमें इसके शुभ परिणाम आने शुरू हो जाते हैं। तो अब जो इसका अंतिम समय है, अंतिम पड़ाव है, 20 डिग्री से 30 डिग्री के बीच में अप्रैल तक मूव करेंगे, तो वहाँ पर जो है ये स्थितियाँ अब देवगुरु बृहस्पति के शुभ परिणाम के लिए बनी हुई हैं। तो कुछ लगन जो मैंने आपको बताया, आज छह लगन की हम बात करेंगे, जिन लगन वालों को देवगुरु बृहस्पति का ये जो गोचर हो रहा है, जो होना है, उससे पहले जो है वो कुछ ना कुछ जरूर उनको दे करके जाएँगे, उसके बारे में आप चर्चा करते हैं। और जैसे अभी सबसे पहले मीन राशि में गोचर कर रहे हैं, तो मीन राशि जो है वो समभाव की राशि है, इवन साइन है। और इवन साइन में जब भी कोई प्लेनेट जाता है तो वो स्त्री, स्त्री तत्व की राशि माना जाता है इवन साइन को। तो वहाँ पर जाकर के हर ग्रह जो है वो सौम्य वाला प्रभाव देता है। पुरुष राशियों में जाकर के थोड़ा अग्रेसिव हो जाता है, पुरुषार्थ करना पड़ता है, परंतु स्त्री राशियों में या समभाव में जाने पर जो है वो ग्रह जो है वो सौम्यता से, बहुत प्यार से, बहुत अच्छे तरीके से जो है वो अपने परिणाम देता है। और देवगुरु बृहस्पति की जो स्थिति बनी हुई थी वो चार लगन थे जिनके लिए यहाँ पर ये एक पंच महापुरुष नामक योग जो है, हंस महापुरुष नामक योग बना रहा है, जिसमें व्यक्ति को बहुत अखंड साम्राज्य ये दिलाता है, मान सम्मान में वृद्धि कराता है। तो इस तरह की स्थितियाँ चार लगन वालों के लिए वैसे ही बनी हुई है। तो शुभ इस समय परिणाम आपको आएँगे। वीडियो को हम आगे बढ़ाएँ उससे पहले आपसे वही आग्रह है, जो लोग चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और हो सके तो वीडियो को शेयर कर दें। तो अब जो स्थिति गुरु की है उसके हिसाब से हम जो छह लगन है जिनको लाभ की होने वाला है उनकी हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले जो लगन जिसको लाभ होने वाला है वो है वृषभ लगन। वृषभ लगन वालों के लिए जो देवगुरु बृहस्पति की स्थिति होनी है वो आपके लाभ स्थान में, एकादश स्थान में होना है। तो लाभ की स्थितियाँ आपको यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति दिलाते हुए नजर आएँगे। यहाँ पर जो सबसे अच्छी चीज़ ये है, देवगुरु बृहस्पति आपकी जन्म कुंडली में जो होता है वो आपके नवम स्थान के, अष्टम स्थान के स्वामी होते हैं और एकादश स्थान के। तो दोनों ही हाउसेज जो होते हैं वो सरकार का पैसा यहाँ पर बताते हैं। तो इस समय सरकार के पास आपका कोई भी पैसा फंसा होगा, कोई आपका टेंडर का पैसा है, कोई आपने कोई प्रोजेक्ट लेना चाह रहे हैं या कोई आपने डील फाइनल करनी है, तो वो डील अब आप फाइनल हो जाएगी। तो बहुत अच्छा है, लाभ की स्थितियाँ फाइनेंशियल धन संबंधी मामले में बहुत उत्तम बनी रहेगी। और यहाँ से ये आपके सप्तम स्थान पर भी दृष्टि डाल, दृष्टि डालेंगे। तो यहाँ पे सप्तम स्थान पर दृष्टि डालने की वजह से विवाह की भी संभावनाएँ यहाँ बनती हुई नजर आएँगी। यात्राओं का योग बनेंगे, भाई बहनों से संबंध सुधरते हुए नजर आएँगे, पड़ोसियों के साथ संबंध आपके सुधरते हुए नजर आएँगे। तो ये कुल मिलाकर के आपके लिए बहुत अच्छी स्थिति बनी हुई है वृषभ लगन वालों के लिए।
अगला लगन जो है वो आपका मिथुन लगन है और मिथुन लगन वालों के लिए कर्म क्षेत्र में गुरु का ये अभी गोचर हो रहा है, जो शुभ डिग्रियों में यहाँ पर गुरु महाराज आ गए हैं। तो यहाँ पर इस स्थिति में जो आपके कर्म जितने भी हैं, जो भी कार्यों के प्रति आप प्रयास कर रहे थे, वो अब सफल होंगे। व्यापार में सिद्धि प्राप्त होगी, व्यापार में आपका मुनाफा बढ़ेगा, व्यापारियों का पैसा बढ़ता हुआ नजर आएगा। और कार्य क्षेत्र में है तो जॉब आपकी लग जाएगी, और कोई फाइनेंशियल इंक्रीमेंट का आप सोच रहे हैं तो वो लग जाए, जॉब चेंज करना चाह रहे हैं तो जॉब चेंज आपकी हो सकती है। गुरु बहुत अच्छे परिणाम आपको दे रहा है। गुरु की एक दृष्टि जो है आपके धन स्थान पे भी पड़ेगी, जहां इसकी उच्च राशि है, तो आप बहुत उच्च के परिणाम धन संबंधी मामलों में आपको आएंगे। धन का संग्रह यहाँ हो सकता है, कुटुंब का पैसा आपको यहाँ मिलता हुआ नजर आएगा और परिवार में, घर परिवार में खुशी का माहौल बना होगा, मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा, आपके जो रिलेटिव्स हैं, संबंधी हैं, उनका सहयोग मिलेगा, माता का सुख आपको प्राप्त होता हुआ नजर आएगा और शत्रु दम, शत्रु भी खत्म होंगे आपके और रोग भी खत्म होगा, क्योंकि छठे स्थान पर भी इसकी दृष्टि पड़ने वाली है। तो मिथुन लगन वालों के लिए भी गुरु बहुत अच्छे परिणाम यहाँ पे लेकर के आएंगे। अगला लगन जो है वो लगन है कर्क लगन, और कर्क लगन वालों के लिए जो देवगुरु बृहस्पति का गोचर होना है, भाग्य स्थान में होना है, तो पूर्ण रूप से भाग्य की वृद्धि करेगा और भाग्य के दम पर जो है आप इस समय अपने हर तरह के सुख भोग प्राप्त करेंगे, क्योंकि इस समय जो इसकी राशि है, जो इसकी दृष्टि है, उच्च की दृष्टि आपके लगन पर पड़ेगी। तो सबसे पहले व्यक्ति का मान सम्मान बढ़ता है। राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हैं तो राजनीतिक क्षेत्र में लाभ मिलेगा, वहां आपको कोई नया ओहदा मिल सकता है, नई पोस्ट मिल सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर में है तो सरकार आपको, आपका बॉस आपको जो है वो पसंद करेगा, आपको वहाँ लाभ की स्थितियाँ बॉस के द्वारा भी मिलेगी, इंक्रीमेंट लग सकता है आपका। पंचम स्थान पे दृष्टि है तो वहाँ पर आपको संतान सुख मिलता हुआ नजर आएगा। संतान चाहते हैं तो संतान उत्पन्न हो जाएगी आपकी, पढ़ाई में आपका मन लगेगा, फोकस्ड हो जाएंगे, अच्छे नंबर आएंगे, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आपके जो प्रतिद्वंदी है उनसे अच्छे नंबर आपके आएंगे, इंटरव्यू में सिलेक्शन वहाँ पे आपकी हो सकती है। विदेश जाना चाहते हैं, आईलेट्स की तैयारी कर रहे हैं, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, हायर एजुकेशन के लिए जाना है, कोई फॉरेन लैंग्वेज सीखनी है, जर्मन, फ्रेंच, लैटिन, तो वो सभी चीज़ें आपकी यहाँ होती हुई नजर आएंगी। तो काफ़ी ही अच्छी स्थिति यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति की मानी जाएगी। लगन को देख करके आपको मान सम्मान, सुख समृद्धि सब कुछ यहाँ पर गुरु महाराज देते हुए नजर आएंगे। अगला लगन है जिसको लाभ होने वाला है वो है कन्या लगन। कन्या लगन वालों के लिए सप्तम स्थान में देवगुरु बृहस्पति का गोचर होगा आपके लिए और अच्छी डिग्रियों में है तो लगन पर भी इसकी दृष्टि होने वाली है, तो आपके लिए मान सम्मान, सुख समृद्धि सब कुछ होगी। शादी नहीं हुई है कन्या लगन वालों को तो शादी का पूर्ण रूप से योग बन रहा है। बड़े भाई बहनों का सहयोग मिलेगा, यात्राएं हो सकती है, छोटे भाई बहनों का भी कोई खुशखबरी उनकी तरफ से भी मिलती हुई नजर आएगी आपको।
उसके अलावा यात्राओं का योग जो है खास तौर पर बनेगा और धन संबंधी मामलों में भी आपको जो है वो पति है तो पत्नी की तरफ से लाभ मिलेगा, पत्नी है तो पति की तरफ से कुछ धन का लाभ यहाँ पे होता हुआ नजर आएगा। आपका पार्टनर आपको नहीं मिल रहा था तो पार्टनर मिल जाएगा, पार्टनर के सहयोग से आपको धन कमाने के अवसर यहाँ पर गुरु महाराज देते हुए नजर आएँगे। तो कन्या लगन वालों के लिए भी बहुत शुभ है क्योंकि इसकी उच्च की दृष्टि आपके लाभ स्थान में पड़ रही है, तो लाभ की स्थितियां पूर्ण रूप से यहाँ पे आपके लिए बनी हुई हैं। और अगला लगन पांचवा लगन है जिसको लाभ की स्थितियां बनने वाली हैं देवगुरु बृहस्पति के इस गोचर की, वो है वृश्चिक लगन। और वृश्चिक लगन जो होता है वो बहुत सीक्रेटिव राशि है, बहुत सीक्रेटिव लगन होता है, हर काम को छुपा के करते हैं, हर काम में एक जो है वो डिस्टेंस बना के रखते हैं, हर चीज़ को मतलब गुप्त रखते हैं पहले प्लानिंग को। तो अभी आपके प्लानिंग के हाउस में पंचम भाव में जो है, जहाँ बुद्धि और मंत्रणा का हाउस होता है, वहाँ देवगुरु बृहस्पति आ गए हैं। तो जो भी प्लानिंग आप इस समय करेंगे, जो भी विचार आप करेंगे इस समय, वो आपका सिद्ध होते हुए नजर आएंगे। लगन पर इसकी दृष्टि है तो लगन को शुभ प्रभाव दे रहा है, भाग्य स्थान पर इसकी दृष्टि पड़ रहेगी तो भाग्य संबंधी फलों में वृद्धि करेगा। यहाँ पे आपको भी अगर विदेश जाना है, फॉरेन एजुकेशन में कोई दिक्कत है, सेटलमेंट की वीज़ा की कोई दिक्कत आ रही है, तो उसमें भी आपको जो है ये सफलता यहाँ पे दिलाता हुआ नजर आएगा। गुरु की स्थिति आपके लिए बहुत ही उत्तम है। स्पेकुलेशन शेयर मार्केट में, लॉटरी में, उसके अलावा स्टॉक मार्केट में पैसा लगाना चाह रहे हैं तो गुरु वहां पर आपकी पूर्ण रूप से मदद करेंगे। इन जगहों पे आपको लाभ प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। लाभ स्थान पर दृष्टि है तो लाभ की स्थितियां बनी रहेंगी। संतान उत्पत्ति का समय बन रहा है आपके लिए, बहुत ही अच्छा समय आपके लिए भी बन रहा है। अंतिम लगन जिसको और लाभ की स्थितियां होने वाली है वो है धनु लगन। धनु लगन वालों के लिए गुरु का ये जो गोचर हो रहा है वो आपके चतुर्थ स्थान में हो रहा है और गुरु की ये जो स्थिति है आपके लिए सुख समृद्धि और सुख चैन भरी नींद लाने वाला है। गुरु यहाँ पर आपको बहुत शुभ परिणाम देंगे, जिसमें कि आप भूमि मकान से संबंधित कोई कार्य करते हैं उनको यहाँ पर लाभ की स्थितियाँ बनती हुई नजर आ रही हैं। विदेशों से कोई काम है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम है, वहाँ पर आपके टेंडर पास हो जाएंगे, वहाँ से आपको पैसा मिलना शुरू हो जाएगा। कोई लॉटरी, कोई आपका उसके अलावा एलआईसी का पैसा है, किसी के मरने के पश्चात कोई कोई बदलाव होगा जीवन में, ट्रांसफॉर्मेशन होगी, उससे लाभ की स्थितियां बनती हुई नजर आ रही हैं, क्योंकि अष्टम स्थान पर इसकी दृष्टि है। गुप्त अध्ययन करना चाहते हैं, ऑकल्ट की फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हैं, ज्योतिष शास्त्र में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो वो अच्छी स्थिति बनी हुई धनु लगन वालों के लिए। विदेश से लाभ के अवसर यहाँ पर आपको दिलाता हुआ नजर आ रहा है देवगुरु बृहस्पति। तो देवगुरु बृहस्पति की स्थिति इस समय आपके लिए भी बहुत शुभ बनाई बनी हुई है, क्योंकि केंद्र में बैठा हुआ है और केंद्र में बैठने पर, क्योंकि उससे पहले इसको केंद्राधिपति दोष लगता है धनु लगन वालों को, परंतु केंद्रपति दोष की वजह से क्या होता है, गुरु महाराज कमजोर हो जाते हैं। परंतु वर्तमान में अपनी ही राशि में बैठे हैं जा करके, तो अब ये जो है वो बल को प्राप्त हो गए हैं, तो अब आपको ये अच्छे परिणाम यहाँ पर जो है वो धन संबंधी मामलों में या सुख समृद्धि संबंधी मामलों में या माता का सुख जो है वो हर तरह से आपको यहाँ पे प्राप्त होता हुआ नजर आएगा।
तो ये जो छह लगन है, इनको देवगुरु बृहस्पति जो है वो अप्रैल में जब तक मेष राशि में नहीं गए हैं तो जाते जाते जो है वो अपना जो है जिसको कहते हैं कि अपना हृदय खोल करके जो है वो आपको शुभ परिणाम देते हुए नजर आएंगे। तो ये आज हमने इस वीडियो में समझा कि गुरु जाते जाते क्या परिणाम देंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video, please subscribe the channel. Thanks for watching the video.